नमस्कार। साल 2011 में अमिताभ बच्चन की फिल्म आई थी बुढ़ा होगा तेरा बाप। फिल्म ने कुछ खास कमाल तो नहीं दिखाया, लेकिन बच्चन साहब जिस उम्र के लोगों का प्रतिनिधित्व कर रहे थे, उनकी लाइफ और उनकी लाइफ चॉइसेस, जैसे अगर कोई 60 या 65 की उम्र में एकदम लड़कों टाइप जीन्स टी शर्ट पहनकर निकल ले, बालों में कुछ स्ट्रीक्स टाइप कुछ कलर ट्रीटमेंट करवा ले, या जैसे हम आम भाषा में बिल्कुल बोलते हैं ना कि ये क्या एकदम जटाक कलर पहन लिया, red, bright yellow, royal blue पहन लिया, तो वो एज ग्रुप जो अपनी पसंद के हिसाब से कर रहा है तो लोग उनकी उम्र पर ताने देने लगते हैं। और ऐसे में बच्चन साहब का समाज की उस सोच को ठसक के साथ जवाब दे देना कि बुढ़ा होगा तेरा बाप, लोगों के लिए सुनना, ये देखना इंटरेस्टिंग था। लेकिन वो ठहरे बच्चन साहब, सदी के महानायक, जो कर दे वही ट्रेंड है, स्टाइल है। लेकिन उनकी ही बहू ऐश्वर्या राय बच्चन, जो सिर्फ उनकी बहू ही नहीं बल्कि करोड़ों दिलों पर राज करने वाली अभिनेत्री भी हैं, फिल्म जगत और ग्लैमर की दुनिया के चमकते सितारों में से एक रही हैं। कई अंतर्राष्ट्रीय मंचों और कार्यक्रमों और फिल्म फेस्टिवल्स में भारत का प्रतिनिधित्व भी कर चुकी हैं और दुनिया की सबसे खूबसूरत महिलाओं में भी शुमार हैं। लेकिन बढ़ती उम्र में पब्लिक लाइफ में आने पर उन्हें बच्चन साहब जैसी स्वीकार्यता नहीं मिली। ऐसा मैं क्यों कह रही हूं, उसके लिए आपको देखना पड़ेगा ये वीडियो। हाल ही में ऐश्वर्या पेरिस फैशन वीक के लिए रैंप वॉक कर रही थी। ऐश्वर्या की ऐसी पिक्चर्स या स्टेज पर मौजूदगी तो कोई नई बात नहीं है। वही कॉन्फिडेंस है, वही मुस्कान है, स्टाइल है, या जो कुछ भी ग्लैमर की दुनिया एक्सपेक्ट करती है ग्लोबल सिटीजन से, वो सब कुछ उनकी इस वॉक में था। और सबसे ज्यादा तो ऐश्वर्या खुद थी। दुनिया में मिला नाम सम्मान एक तरफ, लेकिन इस वॉक के लिए ऐश्वर्या की भयंकर ट्रोलिंग हुई। क्या क्या नहीं कहा गया उन्हें, जिसमें मोटापा, बुढ़ापा और बोटॉक्स ट्रीटमेंट वाले ताने तक उन्हें लिखे गए। जैसे क्या लिख रहे हैं लोग, ऐश्वर्या कम और राखी सावंत ज्यादा लग रही है, ये बुढ़िया क्या आज भी मिस वर्ल्ड है, क्या हो गया ऐश्वर्या को, शिल्पा और मलाइका को देखो, ऐसा लग रहा है कि मुंह में जैसे हवा भरी हो, 70 साल की लग रही है, बोटॉक्स मत करो, नेचुरली एज्ड हो, हॉरर मूवी नन के लिए बेस्ट चॉइस है। मतलब ऐसी ऐसी बातें जो बोलने में भी बड़ी खराब लग रही हैं। बालों से गोल शक्ल को छिपा रही हैं ऐश्वर्या, डरावनी डरावनी लग रही हैं, आर्टिफिशियल फेस है, या कौन कहेगा कि कभी ये मिस इंडिया या मिस वर्ल्ड थी, वगैरह वगैरह। इंग्लिश का टर्म है ना ब्रूटली ट्रोल्ड, मतलब जानलेवा तरीके से उपहास, मजाक या खिंचाई होना। और ये वाकई जानलेवा से कम नहीं है, क्योंकि लोगों की इस प्रतिक्रिया से कुछ बातें जो समाज के रूप में चिंता पैदा करती हैं वो देखिए। पॉइंट नंबर 1, बढ़ती उम्र हमारे लिए अगली है। क्या हम बढ़ती उम्र के प्रति इतने इनटॉलरेंट हो गए हैं कि झुर्रियां, सफेद बाल, चेहरे पर फैट और शरीर पर बढ़ती उम्र के साथ आया फैट नहीं चलेगा? और ये सवाल इसलिए भी इंपॉर्टेंट है कि ये वो देश है जहां सिर्फ गांव देहाती नहीं बल्कि शहरों में भी बच्चे दादी नानी की पिक्चर्स अगर ड्रॉ करते हैं ना तो उसमें झुर्रियां दिखाते हैं, चश्मा दिखाते हैं, झुकी कमर, गर्दन या सफेद बालों को ड्रॉ करते हैं। या अपने ही जीवन काल में हम सब जो अपने माता पिता के साथ बढ़ते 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 उन्हें बूढ़ा होते हुए देख रहे हैं, उस समाज के भीतर बुढ़ापे के प्रति इतनी इंटॉलरेंस कैसे और क्यों आ गई है?
और इस इनटॉलरेंस में भी जेंडर बायस क्यों आ जाता है? अमिताभ बच्चन, धर्मेंद्र, शत्रुघ्न सिन्हा लटकी स्किन, एज्ड बॉडी टाइप और पफी आंखों के साथ या सफेद बालों में दिखे तो चलेगा, लेकिन ऐश्वर्या राय बच्चन को हमेशा वही 25 साल वाली सुंदरी लगना होगा और उनकी बढ़ती उम्र नहीं चलेगी। और इसीलिए खासकर उन मामलों में तो बिल्कुल नहीं चलेगी जहां पर अल्ट्रा मॉडर्न ग्लैमरस लुक में दिखना होगा। शाहरुख खान, सलमान खान, आमिर खान, अक्षय कुमार, अजय देवगन जैसे बड़ी उम्र वाले स्टार्स पर्दे पर 20 से 25 साल वाली नई एक्ट्रेसेस से रोमांस करते हुए चलेंगे आपको, लेकिन ऐश्वर्या और उनकी समकक्ष बुढ़िया कहलाएंगी। यानी अगर रियल लाइफ में मलाइका अरोड़ा और अर्जुन कपूर के साथ रिलेशनशिप मतलब अगर उनका है, या प्रियंका चोपड़ा अपने से 10 साल छोटे निक जोनस से शादी करती हैं, तो कहा जाएगा कि देखिए बुढ़ी ने लड़के से शादी कर ली है, लड़के को फंसा लिया टाइप भाषा का इस्तेमाल किया जाएगा। सवाल यह भी है कि क्या यह मामला फिर सिर्फ ऐश्वर्या स्पेसिफिक है? क्योंकि यही जब हम बाकी उम्रदराज एक्ट्रेसेस को देखते हैं, यानी उर्मिला मातोंडकर, माधुरी दीक्षित, जूही चावला, काजोल, श्रीदेवी, हेमा मालिनी, जया प्रदा, पूनम ढिल्लों, पद्मिनी कोल्हापुरी, करिश्मा कपूर, कई नाम है, लंबी लिस्ट है, उन्हें लेकर तो जनता इतनी क्रिटिकल नहीं हुई। तो क्या ऐश्वर्या को विश्व सुंदरी होने की कीमत चुकानी पड़ रही है? और ये कीमत भी इसलिए चुकानी पड़ रही है क्योंकि खूबसूरती और ऐश्वर्या इस देश में पर्यायवाची है, सिनोनिम है। और ये खूबसूरती शब्द ग्लैमर की दुनिया के मामले में एक अंधी दौड़ बन चुकी है, जहां पर ब्यूटी एस्थेटिक्स, सर्जरी, ट्रीटमेंट, नैन नक्श बदलवा लेने के आधार पर पूरी कॉस्मेटिक इंडस्ट्री और सो कॉल्ड सुंदरता का व्यापार फल फूल गया है। हाल ही में छपी एक रिपोर्ट के मुताबिक भारत में beauty and personal care industry 11% की दर से विकास कर रही है। बिजनेस स्टैंडर्ड की रिपोर्ट बताती है कि भारतीय 6 महीने में 5000 करोड़ रुपए के ब्यूटी प्रोडक्ट्स खरीद लेते हैं, जिसमें से 40% ऑनलाइन सेल है। आपने भी देखे होंगे सारे वो इन्फ्लुएंसर्स और उनकी रील्स सोशल मीडिया पर, जहां पर मेकअप से लेकर कौन से मेकअप प्रोडक्ट खरीदने हैं वो सब सिखाया जा रहा है, पढ़ाया जा रहा है। जहां पर फोटो आपकी अच्छी और स्टाइलिश कैसे आएगी इसके लिए गुड पोज बैड पोज बताए जा रहे हैं। सोचिए फोटो के लिए कैसे खड़े होना है, इसके लिए भी ऑनलाइन ट्रेनिंग है। और ये सब क्यों हो रहा है? क्योंकि सबको स्टार्स और मॉडल्स के जैसा दिखना है। खुद फिल्म इंडस्ट्री से जुड़े लोग खूबसूरती के इस मैन्युफैक्चर्ड पैमाने को अलग-अलग स्तर पर स्वीकार करते आए हैं। जैसे करण जौहर के शो कॉफी विद करण में एक बार emraan hashmi ने रैपिड फायर राउंड के जवाब में aishwarya rai को प्लास्टिक तक कह दिया था।
प्लास्टिक।
Aishwarya.
तो भारत समेत पूरे विश्व में विश्व सुंदरी कहलाने वाली aishwarya rai को प्लास्टिक ब्यूटी कहने वालों की कमी नहीं, जबकि ये वही aishwarya rai हैं जो पब्लिक लाइफ जीते हुए इन सभी वर्षों में किसी भी महिला के जीवन में आने वाले सभी अहम पड़ावों से गुजरी हैं। मतलब super career, top heroine, Padmashri से सम्मानित, शादी हुई, मां बनी, फिर फिल्मों में भी वापसी की, लेकिन उसके बावजूद उनके एयरपोर्ट लुक और पब्लिक इवेंट्स वाले लुक में मोटापे पर तंज करने वालों की कमी नहीं। लेकिन तंज करने वाले पूरी तरह से गलत नहीं हैं और पीछे वजह है हमें बेचा गया झूठ।
जिसके सहारे पूरी ब्यूटी इंडस्ट्री कमाई का आसमान छू रही है। तो एक बड़ी वजह यह भी है कि सुंदरता के झूठे पैमाने इस कदर हमारे दिमाग में बैठाए गए हैं, जहां पर फेयर यानी गोरा ही लवली होता है, गोरा होना सुंदर होना है। बड़ी आंखें, पॉइंटेड नोज, बड़े होंठ या तीखी जॉ लाइन किसी भी सुंदर चेहरे की डेफिनेशन है। कितना हंसना है, चलते हुए कितना मटकना है, कितनी गर्दन घुमानी है, कितनी आंखें झुकानी है, कितनी मिलानी है, पागलपन की हद तक बॉडी लैंग्वेज के नाम पर यह सब सिखाया जा रहा है। सुनिए ललन टॉप को दिए इंटरव्यू में कैसे एक्ट्रेस तापसी पन्नू ने खूबसूरती के झूठे पैमानों की परतें खोली थी।
और क्या सिखाते हैं? चलना सिखाते हैं।
चलना सिखाते हैं, स्माइल कैसे करते हैं ये बताते हैं।
कैसे करते हैं?
पता नहीं कुछ तीन चार स्टेजेस होती हैं स्माइल की। तो पहले गम्स नहीं दिखने चाहिए। मैं कहा क्यों, मैं तो जोर से हंसूंगी हाँ हाँ करके तो दिखेंगे गम्स, <laughs> वो अच्छे नहीं।
तो हंसने की चार जरा, हाँ, चार चरण हैं।
लेवल्स ऑफ स्माइल होते हैं।
हाँ।
और ऐसे ही कॉन्टेस्ट से ऐश्वर्या और उनके जैसी कई और विश्व सुंदरियां निकली हैं और झूठे ब्यूटी स्टैंडर्ड्स की आग में आज उनका वर्तमान जल रहा है। हाल ये हो गया है कि आज की तारीख में फिल्मों और मॉडलिंग में आने वाला हर चेहरा एक जैसा दिखता है। किसी भी सीरीज में, वेब सीरीज में आप देख लीजिए, जो नए चेहरे आ रहे हैं वो पहले से ही सब कुछ फिट करा कर आते हैं और इसके लिए उनके बिफोर और आफ्टर फोटो सब जगह वायरल भी होते हैं। और जो पुराने चेहरे हैं, मसलन शिल्पा शेट्टी से लेकर प्रियंका चोपड़ा, काजोल से लेकर सुष्मिता सेन और कंगना से लेकर अनुष्का शर्मा तक, सभी पर लोग सवाल खड़े करते आए हैं। चलिए एक स्तर पर ये मान भी लें कि किसी की निजी पसंद हो सकती है कि आपकी नाक, होंठ या शरीर का कोई और हिस्सा अलग तरह से दिखे, जो आपकी नजर में सुंदर है और ट्रीटमेंट अगर उसका उपलब्ध है तो लोग करवा भी रहे हैं, ये उनका चॉइस है। लेकिन अगर वही इकलौता डेफिनेशन बन जाए ब्यूटी का, खूबसूरती का, तो फिर दिक्कत होना लाजमी है। जरा इमेजिन करिए एक बार के लिए पुराने दौर में जाकर कि मधुबाला, वहीदा रहमान, आशा पारेख, सायरा बानो, साधना, मीना कुमारी जैसी अदाकाराएं, अगर इन सबके नाक, आंख, होंठ, बॉडी टाइप सब एक जैसे दिखने लगे, कितना बड़ा नुकसान है ये व्यक्तिगत अस्तित्व के सजने संवरने वाले एक पूरे समाज के लिए। ऐसा भी नहीं है कि खूबसूरती के इस तमगे का बोझ सिर्फ महिलाएं ही ढो रही हों, पुरुषों को भी अब सिक्स पैक्स में जॉ लाइन से लेकर फेस फीचर्स के एस्थेटिक बढ़ाकर ही एंट्री मिलेगी। और ऐसा ही दर्द हमारे दौर के सबसे शानदार एक्टर्स में से एक नवाजुद्दीन सिद्दीकी के इस स्टेटमेंट में झलका।
गोरी लेके आना बहू तो है ना, तो गोरा जो है हमारे यहाँ सुंदरता का एक वो माना जाता है, अ, कीर्तिमान माना जाता है, you know. तो लेकिन ब्यूटी हर, हर किसी में वास कर सकती है। जो ब्यूटी सिर्फ कलर से नहीं होती, वो एक अंदर कहीं होती है खूबसूरती। और मर्द की जो खूबसूरती है या लोगों की जो खूबसूरती है, औरत की जो खूबसूरती है, उसके काम से होती है।
तो बस यही एक लाइन सार है, खूबसूरत सिर्फ रूप से नहीं, व्यवहार, चरित्र, कर्म और भाव से भी होना होता है। और इसीलिए खूबसूरती के झूठे खेल में आप भी फंसे मत रह जाइए। ग्रेसफुली एज होना, चेहरे पर झुर्रियां आना, स्किन का बढ़ती उम्र के साथ रूप बदलना और बालों का नेचुरल रंग बदलना, ये बताता है कि जनाब आपने जिंदगी के हर मौसम, हर दर्द, हर खुशी और हर चैप्टर को देखा है। सभी को नसीब नहीं होता है ग्रेसफुली एज होना, और इसीलिए उसे स्वीकार करिए। अपने चेहरे और कद काठी पर गर्व करिए, प्रेम करिए, क्योंकि वो आपका ओरिजिनल है। बाकी चॉइस हमेशा आपकी है, क्या बदलना है, कैसा करना है, लेकिन ये चॉइसेस किसी दूसरे के लुक और टेस्ट या सोशल मीडिया से प्रभावित ना हो तो जिंदगी असल मायनों में ज्यादा सुंदर लगेगी। और ज्यादा सुंदरता खोजनी हो तो फिर प्रकृति को देख लें, क्योंकि वो बिना किसी मेकअप के परफेक्ट है, उन्मुक्त है, स्वच्छंद है। इसी के साथ इस वीडियो में इतना ही, लेकिन अगर ये कंटेंट आपको पसंद आया हो तो दिल भर कर लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। चैनल को आर्थिक रूप से भी आप सहयोग कर सकते हैं NEWS BEATZ के मेंबर बनकर। खूबसूरती पर आपकी क्या राय है, आपकी नज़र में खूबसूरती क्या है, ये हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएं। ये वीडियो देखने के लिए बहुत धन्यवाद।